निफ्टी बैंक लाइए इंट्राडे चार्ट उसका स्क्रीन पे। कल ये सुबह फिर से बातचीत हुई थी कि ये ट्रेड करने लायक है ही नहीं पॉकेट, और अगर कुछ फोकस करना है तो सरकारी पे करिएगा। nifty की, निफ्टी बैंक की कंट्रीब्यूशन प्लेट रख दीजिएगा, सिर्फ सरकारी चमक रहे थे और वाकई कहीं से ट्रेड करने लायक पॉकेट नहीं। क्या करें भाई,
देखिए निफ्टी बैंक में मुझे लग रहा है आज आपको शायद एक ट्रेड मिल जाए।
आज इनकी एक्सपायरी का दिन हाँ।
आज एक्सपायरी है, इसके लिए आज एक्सपायरी है तो लिमिटेड ट्रेड मिले, लेकिन विद इन रेंज आपको ये आज शायद थोड़ी सी ट्रेड पॉसिबल है निफ्टी बैंक पर। ऑप्शंस की रेंज है एक, उस रेंज में ट्रेड करना है आपको। रेंज क्या है वो? 47808 टू 48181। आज लेवल बेस काम करें निफ्टी बैंक पर। मैं पिछले तीन चार दिन से बोल रहा हूँ कि अवॉइड करें, लेकिन आज मैं कह रहा हूँ एक बार के लिए लेवल बेस्ड ट्रेड लें। यहाँ पर एक सेल जोन है 48,150 टू 48,250 का, और एक स्टॉप लॉस लगा दीजिए यहाँ पर 48,300 का। सिमिलरली एक बाय जोन है 47,750 टू 47,850 का, और एक स्टॉप लॉस लगा दीजिए 47,700 का। ठीक है, लिमिटेड रेंज में इसको ट्रेड करिए। एक आउटसाइड चांस है कि अगर मार्केट में ट्रेंडिंग मूव आना शुरू हो, in that case again intraday रहें, या तो 48,300 का ब्रेकआउट चेज करें, 48,300 का ब्रेकआउट हो तो कॉल ले लें, या 47,700 का ब्रेकडाउन चेज करें, 47,700 अगर ब्रेक हो जाए तो पुट ले लें। अगेन जो भी ट्रेड करें स्ट्रिक्टली इंट्राडे और स्ट्रिक्ट टाइट स्टॉप लॉस के साथ करें, तभी बेटर रहेगा। ये मेरे ख्याल से आज के लिए एक आपकी अप्रोच रहेगी।
ठीक बात यह है nifty निफ्टी बैंक के लिए आज बुधवार के दिन जब निफ्टी बैंक की वीकली एक्सपायरी की तैयारी हो रही है, हमारा अप्रोच लेवल्स नोट डाउन कर लीजिए। मॉर्निंग पैनल भी दिखाते रहिएगा, बीच बीच में उनके पास चलेंगे, कुछ ही देर बाद बातचीत की शुरुआत करेंगे। लेकिन आज इंटरेस्टिंग सा हिंट मिल गया था बिग स्टॉक्स रिलेटेड, तो मेटल्स तो होंगे ही होंगे। एक बार स्टिंग प्ले आउट करिएगा, कौन कौन से, कितने और क्यों।
बिल्कुल, देखिए आज चार बिग स्टॉक्स हैं।
हाँ,
पहला तो हम ऑलरेडी आई थिंक हिंट दे चुके हैं, हिंदुस्तान कॉपर बैन से बाहर निकला है हिंदुस्तान कॉपर। और एक चीज़, इस महीने हिंदुस्तान कॉपर सिर्फ तीन परसेंट चला है, ठीक है ना। जो भी मैं जो भी मूव आया वो कल ही आया था वैसे। आ, ये एक महीने का चार्ट है, लेकिन अगर आप इस महीने का देखेंगे तो करीब करीब तीन परसेंट चला है। उसके सामने मेटल्स इंडेक्स कितना चला है आपका नाइन परसेंट। और जबकि सबसे ज़्यादा पॉजिटिव कौन सा मेटल चल रहा है? कॉपर। कॉपर को कहते हैं ना एक डॉक्टर कॉपर, क्योंकि वो पूरे सेक्टर की हेल्थ बताता है आपको।
डॉक्टर कॉपर, हाँ।
तो इसके लिए, क्योंकि ये बार बार बैन में आता रहता है, शायद इसके लिए बड़ा गैप है तो ना चीज़ करें, लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखें। आ, और कॉपर की प्राइसेस रिकॉर्ड हाई पर है और चल रही हैं, तो इसके लिए इस पर मेरा आज एक फोकस रहेगा। प्लस पीएसयू कंपनी है, बारह महीने में बहुत चला है वैसे ये स्टॉक, ठीक है। दूसरा स्टॉक जो मैं वॉच आउट कर रहा हूँ, जो कमिंग अप्स में भी चल रहा था, वो है वेदांता। अब देखिए वेदांता में एक चीज़ समझने की कोशिश करिए आप, वेदांता इस समय मेरे ख्याल से मेटल्स में सबसे अंडर वैल्यूड स्टॉक है। बहुत लोग कहेंगे कि ये तो सौ का, अब तकलीफ क्या होती है ना, हम सब इसी तरह से देखते हैं कि 125 वाला 500 हो गया, अब क्या वैल्यू है। मेरे हिसाब से तो ये स्टॉक फोर डिजिट का होना चाहिए आज की डेट में। मैं आपको रीजन बताता हूँ। वेदांता के पास जो हिंदुस्तान जिंक की होल्डिंग है ना, उसी की वैल्यू है दो लाख पाँच हज़ार करोड़। अब आप कहेंगे कि ठीक है, लेकिन उस पर होल्डिंग कंपनी का डिस्काउंट दीजिए। अब बुल मार्केट है, बुल मार्केट है तो आप पचास परसेंट का डिस्काउंट देंगे, तो दो लाख पाँच हज़ार करोड़ को चलिए कर दीजिए एक लाख करोड़, ठीक है। वेदांता का खुद का मार्केट कैप कितना है? एक लाख बयासी हज़ार करोड़। मतलब आपको केन वाला बिजनेस, मतलब जो उनका ऑयल एंड गैस बिजनेस है वो, स्टील का बिजनेस, सेसा गोवा, स्टरलाइट, कॉपर, सारे बिजनेस आपको मिल रहे हैं 82,000 करोड़ के मार्केट कैप में, ठीक है ना।
उससे गोवा, सब हाँ।
ये इन चीज़ों को समझने की जरूरत है। सुपर साइकिल चल रही है। ऑब्वियसली कुछ भी चीज़ ट्रेड करें आप एक स्टॉप लॉस लगाएंगे, हाँ। लेकिन ये मैंने कल भी डिस्कस किया था वेदांता, कल भी सुबह फ्लैट खुला, उसके बाद इसमें रैली आई। ये ऐसे स्टॉक्स होते हैं जिनमें आप एक बार एंट्री करें फिर आपको एक स्टॉप लॉस लगा के ट्रेल करना होता है, ठीक है। इस तरीके से इसको अप्रोच करें। तो ये तो हो गए दो स्टॉक्स जो मैं मेटल्स में फोकस कर रहा हूँ। उसके अलावा दो और स्टॉक है मेरे रेडार पर। एक है पीआई इंडस्ट्रीज, इसको आज मैं रेड लेके चल रहा हूँ पीआई इंडस्ट्रीज को, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर नंबर खराब है। अब आप कहेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर क्यों देखूं मैं, क्योंकि मैंने जिस तरीके से पहले भी आरती, दीपक वगैरह के नंबर्स क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिस्कस किए थे, इन नंबर्स को मार्केट अब क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेगा।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।